नमस्कार, मैं विकास कुमार, आप देख रहे हैं N20 LIVE। आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि N20 LIVE की टीम आपको पंचायती राज चुनाव का हर अपडेट हर पंचायत से पहुंचा रही है और इस वक्त जो हमारे साथ मौजूद है अ, हरिहरपुर लालगढ़ पंचायत से मुखिया पद के प्रत्याशी सुयोग्य शिक्षित ईमानदार रामाधार सिंह जी, जो आज हमारे साथ मौजूद है। हम इनसे बात करना चाहेंगे कि ये किस मुद्दे पे चुनावी मैदान में आए हैं और इनका पाँच साल का मैनिफेस्टो क्या है। देखा जाए तो हर जगह बदलाव का लहर चल रहा है। हरिहरपुर लालगढ़ पंचायत की जनता किस तरफ है, हम इन तमाम बातों पे बा- चर्चा करेंगे, लेकिन पहले आइए हम आपको उनसे मिलवाना चाहेंगे। स्वागत है सर आपका हमारे चैनल पे। नमस्कार।
नमस्कार।
तो जैसा कि देखा जाए तो चुनाव काफ़ी नज़दीक है, चुनावी सरगर्मियां भी बढ़ गई हैं, सभी प्रत्याशी इस वक्त जनसंपर्क में लगे हैं, सब कोई अपना मुद्दा और अपना चुनाव चिन्ह लेके जनता के समक्ष जा रहे हैं, अपना पाँच साल का मैनिफेस्टो रख रहे हैं। तो किस मुद्दे के साथ इस बार आप पंचायती राज चुनाव में मुखिया पद के लिए आए हैं?
मैं इस बार इस पंचायत चुनाव में चार पांच मुद्दे पर लोगों को जागरूक करना चाहूँगा, अपनी तरफ आकृष्ट करना चाहूँगा कि जो भ्रष्टाचार और लूट खसोट का माहौल बना हुआ है, मैं लोगों से यह आश्वासन देना चाहता हूँ कि मैं जब इस पद पर आऊँगा तो एक शोषण मुक्त पंचायत का निर्माण कराऊंगा और जो भी सरकारी या केंद्रीय योजनाएं हैं उनका मैं अपने स्तर से जहां तक हो सकेगा उसको जल्द से जल्द लागू कराने की कोशिश करूंगा।
तो देखा जाए तो चुनाव से पहले जो भी प्रत्याशी जनता के समक्ष जाते हैं, अपने मुद्दे रखते हैं, पाँच साल का मैनिफेस्टो बताते हैं और वो तमाम सपने, तमाम वादे जो जनता को दिखाए जाते हैं, पाँच साल के बाद देखा जाता है कि जनता को निराशा ही हाथ लगती है। जो सपने दिखाए जाते हैं वो तमाम सपने वैसे ही के वैसे अधूरे रह जाते हैं। तो आप अपनी जनता से क्या कहना चाहेंगे?
तो मैंने अपने हैंडबिल में एक पहले ही स्लोगन दिया है कि वक्त आने दो बता देंगे तुम्हें ये नौजवान, हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में है। अभी मैं नया उम्मीदवार हूं और लोगों को तो लोगों ने देखा है। मैं यही कहता हूं कि औरों को देखा बहुत बार, मुझको भी देखें एक बार। नए कैंडिडेट को भरोसे पर लोग वोट देते हैं।
तो देखा जाए तो आप शिक्षक भी रह चुके हैं, रिटायरमेंट आपका हो चुका है, तो आप शिक्षा का महत्व अच्छी तरह से जानते हैं।
बिल्कुल।
देखा जाए तो पंचायत में जो शिक्षा का स्तर है वो काफ़ी नीचे है। लगभग सभी पंचायतों का शिक्षा और जो स्वास्थ्य का स्थिति है काफ़ी बदतर है, क्योंकि कोरोना महामारी में हर पंचायत से ये मतलब सभी पंचायत वहाँ की जनता, जो पंचायतों की जनता है वो लगभग परेशान थी, चाहे वो शिक्षा का माहौल हो चाहे स्वास्थ्य का माहौल हो। तो इस बारे में किस सोच के साथ इस बार आप पंचायती राज चुनाव में आए हैं?
देखिए, ये जो मुद्दे हैं, मैं ठाकुर सुहाती वाली बात नहीं करना चाहता, चाहे कोई भी मुखिया हो, इसमें एक आदमी जिम्मेवार नहीं है। इस कोरोना काल में या शिक्षा की लचर व्यवस्था में एक जगह से फॉल्ट नहीं है। आपने देखा है नियोजन जो हुआ है अभी शिक्षकों का, उसमें किस तरह से धांधली हुई है।
जी जी।
और इसके पीछे भी वही है, लूट खसोट की भावना है। अधिक मेरिट वाला लड़का जो है उसको एब्सेंट कर दिया गया, कम मेरिट वाले को सेटिंग गेटिंग के आधार पर नौकरी मिल गई। तो इस तरह की व्यवस्था जब होगी तो शिक्षा का सुधार माने एक बहुत मुद्दत के बाद होगा। लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि ये जो भी खामियाँ हैं, जो भी लूट खसोट की है, इसको नीट एंड क्लीन पारदर्शी तरीके से इसकी व्यवस्था कराऊं।
तो कहीं ना कहीं हरिहरपुर लालगढ़ पंचायत से जो आठ कैंडिडेट सामने हैं, उसमें से कुछ कैंडिडेट ऐसे भी है जो वोट के लिए यहाँ की जनता को जाति धर्म में बांटने का कार्य करे, जो दस परसेंट वोटर ऐसे हैं जो दारू मुर्गा के चक्कर में उन्हें गुमराह करने का चाह रहे हैं। तो यहाँ की जनता से आप क्या अपील करना चाहेंगे?
मैंने यहाँ की जनता से एक दो शब्द कहे हैं कि आपने तमाम लोगों को देखा है, ये लोग कोई नए नहीं है, पूर्व में भी ये लोग लड़ चुके हैं और इनके बारे में आप जानते हैं। मैं एक नया आदमी हूँ, मेरे बारे में भी आप जानबूझकर अपने मत का सदुपयोग करें, दुरुपयोग न करें।
तो जैसा कि चुनाव चिन्ह को लेके आप अपने पंचायत की जनता से क्या कहना चाहेंगे?
पंचायत की जनता से मैं अपने चुनाव चिन्ह पर कहूँगा कि हमको आप भारी से भारी हैं या हल्के मत से भी विजयी बनाइए कि इस पंचायत का सर्वांगीण विकास कर करूँ और समता मूलक समाज का निर्माण कर सकूँ।
तो अगर आपको यहाँ की जनता इस बार मुखिया पद देती है तो सर्वप्रथम किस कार्य को इस पंचायत में प्राथमिकता देना चाहेंगे?
सबसे पहले तो पंचायत में कई समस्याएँ हैं। सबसे पहले तो हमारे पंचायत में एक ज्वलंत समस्या है जल जमाव का।
जी।
हमारा जो पंचायत है वो प्रायः माने तीन चौथाई भाग समझिए कि हर साल जलमग्न हो जाता है, फसलें क्षतिग्रस्त हो जाती हैं और जल निकासी की कोई व्यवस्था नहीं है हमारे यहाँ।
सड़कों को लेकर। तो क्या जनता को इसका हक मतलब मुआवजा दिया जाता है?
इसके लिए मुआवजे भी नहीं मिलते हैं
उनका हक नहीं मिल पाता है।
और इसके लिए हाई कोर्ट तक हम लोगों ने कुछ साल पहले इसका मुद्दा ले गए थे हम लोग, लेकिन अभी तक कुछ हुआ नहीं। हाई कोर्ट के ऑर्डर के बावजूद भी अभी तक जल निकासी की कोई व्यवस्था नहीं हुई है। फिर इस मुद्दे को उठाया जाएगा और जहाँ तक हो सकेगा क्या आदमी कोशिश करेगा कि इन मुद्दों को, या सड़क है, नाला है, शिक्षा की जो भी माने हैं, बदस्तूर चल रही हैं, उनको पटरी पर लाने का प्रयास करूँगा, यही हमारा उद्देश्य है।
जी। तो जैसा कि अभी तक हम बात कर थे रामाधार सिंह जी से, जो हरिहरपुर लालगढ़ पंचायत से मुखिया पद के प्रत्याशी है, जिनका चुनाव चिन्ह बैगन छाप है, जो क्रमांक संख्या छः पे है। इनका साफ कहना है कि अगर हरिहरपुर लालगढ़ पंचायत की जनता हमें इस बार मौका देती है तो जो अधूरे कार्य इस पंचायत में है उन तमाम कार्यों को तो हम पूर्ण करेंगे ही, साथ में जो शिक्षा और स्वास्थ्य का स्थिति है उसे हम चाहेंगे कि इससे बेहतर हो और कहीं ना कहीं जो गरीबों का हक नहीं मिलता है, इंदिरा आवास में जो करप्शन चल रहा है इस समय हर पंचायतों में, उनका हक गरीबों को जो इंदिरा आवास के लायक है उन्हें दिलाने का कार्य करेंगे और अपने पंचायत को एक विकसित और आदर्श पंचायत के रूप में सामने लाने का कार्य करेंगे। ऐसे ही खबरों के साथ बने रहिए N20 LIVE पे। धन्यवाद।